हलो गैज वेलकम बैक तो PC वाले YouTube चैनल एंड आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे हमने इसको सुपर फास्ट सबसे फास्ट 2080 Ti बनाया नौ यह रहा हमारा 3DMark Fire Strike का इनिशल स्कोर यह जो स्कोर तुम को दिख रहा है यह हमारा Ryzen 9 3950 X पे 2080 Ti Founder Edition and Founder Edition है कोई additional overclock नहीं की है stock settings पर run हो रहा हमारा score जो कि हमको 3DMark Fire Strike में मिला 28748 का and अगर आप Graphic Score की बात करो तो Graphic Score जो था वो था 32853 points का यह थी हमारी baseline जिसके साथ हमें काम करना था and जो हमारा final result निकल के आया वो जो था वो हमारा final result में आगर आपको बताऊं तो हमारा final result था यह जो कि था 30,210 points का 3DMark Fire Strike में जिसमें की Graphic Score जो था 32,000 से 34,000 हो चुगा है 34,565 now यह improvement हमको कैसे देखने को मिली हमने क्या करा क्या नहीं करा वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना अगर चैनल में इसी तरीकी कि आप cool चीज़े देखना चाहते हो subscribe कर लो like के बटन को दबा दो अगर आप और सपोर्ट करना चाहते हो चैनल को तो नीचे दियेगा description के Amazon के link से आप shopping कर सकते हो Great Indian sale लगी है बहुत सारी चीज़ों पर sale है like mouse, keyboard, monitors तो सारा जाकर बाइ करो उन चीज़ों को चैनल को से support मिलेगा तो scene क्या था कि हमने card को disassemble किया and इसके उपर modding करी, card को हमने mod कर दिया Nvidia के card के साथ अक्सर problem क्या होती है कि Nvidia के card जो हो power limited होते है कि मतलब जब तुम card को push करते हो जा फिर जब कभी-कभी-कभी तो normal stock भरी बिना push करे card जो power limit हिट कर जाता है, power limit हिट करने का मतलब क्या होता है card के अंदर एक power limit set है कि for example, just for example, माल लो card की power limit है 200 watt अब जब तुम card को run कर रहे हो, अगर card 200 watt को touch करता है जैसे card 200 watt को touch करेगा, अब card को लेगा कि 200 watt मैंने consume कर ली अगर मैं 200 watt से जादा consume करूँगा, तो जो है वो दिक्कत हो जाएगी तो card क्या करता है, अपनी clock speeds down कर देता है, voltage down कर देता है ठीक है, ताकि वो उस 200 watt का जो उसका target है, वो उसके अंदर रहे उससे जादा power consume ना करे, तो NVIDIA के card जो है, वो power limited है इससे क्या होता है, तो तुम्हें card के अंदर ताकत है, कि वो और power performance हो में दे सकता है ठीक है, card के अंदर है, वो capabilities, लेकिन उस power limit की वज़े से वो जो है, अपनी performance नहीं दिखा पाता, तो scene क्या होता है, अब जैसे ही तुम power limit हिट करते हो, for example, card की power limit है 200 watt, जैसी तुम 200 watt हिट करोगे, तुम्हारे card जो है, या तो अपनी clock speeds डाउन कर देगा, या अपनी voltage जो हो डाउन कर देगा, और voltage डाउन करेगा, तो temperatures भी डाउन जाएंगे, और अगर तुमको उससे भी जाधा बढ़ाना है, तो फिर तुम्हे card को mod करना पड़ेगा, और हमारे साथ थे, हमारे साथ Tech Nation भाई, आयूज भाई, जो कि अपने thermal पेश के लिए जाने जाते हो, उनको NVIDIA ने 288 TI दिया, अब आयूज भाई, एक खास project पर काम कर रहे हैं, जो कि तुमको देखने को मिलेगा कुछ time में, और आयूज भाई, NVIDIA का Titan RTX है जो, वो बहुत महनगा card है, 2-3 lakh का card है वो, NVIDIA ने मुझे 288 TI दिया है, पर ये founder edition card है, मुझे जो है, वो अपना 288 TI, normal 288 TI जैसा नहीं चाहिए, मुझे इसके अंदर कुछ अलग चाहिए, मुझे extra performance च चुका हूँ, वो आप जरूर देख सकते हो, 288 TI के उपर, अब ये 288 TI का shunt mod है, shunt mod बेसिकली काम ऐसे करता है कि, NVIDIA के जो ये card जैन गे अंदर, तुमको 3 shunt resistors देखने को मिलेंगे, 5 million के, जो कि तुम्हारे 3 power inputs से जुड़े होते हैं, जो तुम्हारे normal 8 pin and 6 pin होते हैं, उन तुम्हारे जानना है, तो मैं पूरी details जो हैं, किसी और वीडियो में बता दूँगा, basically मोटा मोटा overview में अगर आपको दूँ, तो काम ये होता है, कि तुम्हारे जो card होता है, ग्राफिक card, उसको पता है कि भाई, हमको 6 pin, 8 pin and PCI से हमको मिल रही है 12 volt power, अभी 12 volt power है, बीच म एक 5 milliohm का shunt resistor लगा हुआ है, ठीक है, card को पता है कि ये जो shunt resistor है, ये 5 milliohm का है, उसको उसकी value पता है, एक तरीके से तुम basically ऐसा समझे लो कि card के अंदर जो है, जो है इनकी current sensing circuitry है, वो एक तरीके से A plus B plus C वाला formula लगाती है, मतलब A plus B is equal to C, मतलब कि अगर तुम्हें A और C पता है, B नहीं पता, तो तुम C में से A minus करके जो है, वो B की value निकाल सकते हो, simple logic, जादा मैं इसको detail में नहीं जाओंगा, और इसी basic logic से जो है, एन्विडिया जो है, कितना card power consume कर रहा है, इसी इसको पता लगाता है, जैसे card जादा power consume करता है, जैसे card जादा power consume करता है, वै 10 degree Celsius, या 6 degree Celsius, बहुत कम है, तो ठंडा, ठीक है, अब तुम चाहते हो कि, तुम्हारा card जो हो, boost करे, full maximum frequency पे boost करे, ठीक है, ताकि तुम्हे maximum frame rates देखने को मिले, तुम्हारे temperatures कम है, तुमने full card boost हो रहा है, लेकिन दिक्कत क्या होगी, जैसी card for example, boost करेगा, अपनी full speed पे, full frequency पे achieve करेगा, वो power ज्यादा consume करेगा, जैसे ही वो power consume करेगा, card अपने, अपने clock speed जाउन कर लेगा, तो technically, तुम्हे अपनी card की पूरी performance मिल ले ली, तुम्हारी performance जाएगी, for example, अगर card की boost clock हो, 1700 MHz, तो card जो हो 1700 MHz पे जाएगा, power consumption बढ़ेगा, वापस नीचे आ जाएगा, फिर 1700 पे जाएगा, वापस उसकी power consumption बढ़ेगा, फिर वापस नीचे आ जाएगा, तो इस type की जो है, वो behavior इशो करता है, लेकिन हमने क्योंकि इसके उपर, thermal grizzly, conductor not, liquid metal हमने shunts के उपर लगा दिया, liquid metal हमने जो है, वो shunts के उपर लगा दिया, and shunts के उपर liquid metal लगाने से ये हुआ कि 5 million का जो वो resistance हा न, हमने उसके बावजूत कुछ current, कुछ amount of current जो है, वो उसके उपर से flow करा, जिससे card जो है, वो trick हो गया, या फिर card की current sensing circuitry है, वो trick हो गई है, जो NVIDIA ने जो विसकंदर circuitry लगाई है, वो trick हो गई, उसको हमने बेवकूफ बना लिया, and वो बेवकूफ ब resistors पर liquid metal लगा दिया, इससे card जो हो बेवकूफ बन गया, NVIDIA की circuitry बेवकूफ बन गई, and card को लगता है, कि वो बहुत कम power consume कर रहा है, जबकि SDG में वो जादा कर रहा होता है, तो इस तरीके से, मान लो अगर तुमारी boost clock 1700 MHz पर है, ठीक है, अब तुम 1700 MHz से boost करोगे, तो power limit वो hit नहीं करेगा, वो हमेशे 1700 MHz पर है, तो 1700 MHz पर ही constant straight line जाएगी, तुमारी clock speed जो तुम कभी देखोगे न, MSI Afterburner में वो screen display आते है, screen overlay, जिसमें screen बे तुमें FPS और clock speed लगा दिखती है, कभी game खेलना, Mac settings पर, graphic card पर full load डालना, तुम्हें दिखेगा तुमारी clock speed जो है, व 1600, 50, 1700, 1800, ऐसे करके वो fluctuate होती है, वो constant नहीं रहती, इससे जो हो तुम्हें एक constant performance नहीं मिलती, क्योंकि जैसे ही card जो power limit hit करता है, वो अपनी clocks भी down कर देते हैं, ठीक है, तो यह चीज अब नहीं है, अगर card की boost clock 1800 MHz है, और अगर तुम temperatures के अंदर अंदर हो, तो card जो हो पू तो यह जो हो हमारी shunt resistor वाला जो हमने यह mod करा, इसका purpose था, हमारी performance कितनी बढ़ी वो तुमको देखने को मिल गया, नाव, एक चीज और, अगर तुम इसके उपर और liquid metal डालते हो, और इसको conductive बनाते हो, तो जो है तुम्हारी performance और बढ़ेगी, बट फिर जादा liquid metal लगाने वो metal मतलब conductive, तो भाई liquid है, भै गया इदर उदर, और किसी और component पर लग गया तो short circuit है, तो यह इसका नुकसान है, इसलिए हमने इसको जादा नहीं लगाया, and अगर तुम permanently card की power limit disable करना चाहते हो, तो उसके और भी तरीके हैं, जैसे तुम कुछ resistance solder कर सकते हो, तो उसमें फ या बोलता है, तुमने मेरा card खराब कर दी है, वापिस ले किया, या फिर Nvidia के लिए बोलता है, लाओ 288 TI वापिस लाओ, हमें कुछ काम है, तो या कुछ भी दिक्कत होती है, और Nvidia card वापिस मांगता है, तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि उसके अंदर हमने soltering कर दी है, अभी जादा card को overclock किया ही नहीं, बिकास जैसे कि मैंने तुम्हें बोला, हम stock cooler में card की, यह founder edition वाला card है, फाउनर edition वाला card है, founder edition तुम्हें पता है, थोड़ा hot run करता है, अगर तुम Asus का Strix, या MSI का triple fan वाला, या gigabyte का triple fan वाला, इस type के अगर तुम cards यूरे हो, जिनके अंदर cooling की कोई issue नहीं है तो तुम power limit हटाने केबाद overclock भी कर सकते हो तुम power limit हटाने के बाद overclock कर सकते हो ठीक है और तुम्हें जो है और performance देखने के मिलेगी इवन दो तुम्हारा power consumption बहुत बढ़ जाएगा तुम्हारा power consumption काफी बढ़ जाएगा तो ये चीज़े हैं ये चीज़ तुम अगर अपने 28Ti को तुम steroids देना चाहते हो drugs देना चाहते हो performance बढ़ाने के लिए तुम कर सकते हो Now एक चीज़ ध्यान रखना अगर तुम्हारा 28Ti इससे अच्छा perform करता है तुम्हारा जो ये score जो मैं दिखा रहा हूँ यहां पर ये तुम्हारा stock पर ही हमसे ज़्यादा आता है और तुम कोई ASUS का strics या कुछ ऐसा model यूज़ कर रहो या कोई third party model यूज़ कर रहो तो ध्यान रखना है कि तुम्हारी जो third party models वाले जो card होते हैं जो normal clock speeds होती है जो इनके normal base clock and boost clock होती है वो ज़्यादा होती है वो पहले से ही factory overclocked होते है तो अगर तुमको EVGA का या ASUS का या MSI का card यूज़ कर रहो और तुम्हें ज़्यादा score देखने को मिलता है तो वो तुम्हारा card factory overclocked है हम founder edition यहाँ पर use कर रहे है ठीक है तो यह सारी चीज़े थी तुमको यह वीडियो कैसी लगी क्या interest आया नहीं आया प्लीज अपने विचार comment section ने बता है उमीद है तुमको आच की वीडियो पसंद आएगी दिन्यावत बबाए टेक केर गईस